प्रुथी व्याहा आईए हम जानते हैं कि जीवामरित का निर्मान कैसे होता है प्रयोगों से पता चला है कि 10 किलोग्राम गोबर के साथ गव मूत्र, गुड एवं दो दले चीजों का आटा या बेसन आदी मिलाकर यदि उसका प्रयोग किया जाए तो चमतकारिक परिणाम मिलते हैं जिसका नाम रखा गया जीवामरित जीवामरित निर्मान के लिए जरूरी सामग्री देखते हैं 10 किलोग्राम देशी गाएं का गोबर, 8 से 10 लीटर देशी गाएं का मूत्र, 1.5 से 2 किलोग्राम गोड, 1.5 से 2 किलोग्राम बेशन, 180 लीटर पानी, मुठी भर पेड के नीचे की मिट्टी. आसानी से उपलब्ध इन सामग्री से जीवामरित बनाने की विधी भी इतनी सरल है कि कोई भी किसान इसे अपने आप बना सकता है. इन सामग्री में से गोड, बेशन एवं गोबर को पानी या तो गव मूत्र का उप्योग करके ठीक से मसल कर लिक्विट जैसा बना ले. अब इन सामग्रीयों को एक ड्रम में डाल कर उसे लकडी के एक डंडे से घोलना है. ठीक से घोलने के बाद जीवामरित बनने के लिए दो से तीन दिन तक चाया में रख देना है. प्रति दिन सुभा और शाम घडी की सुई की दिशा में लकडी के डंडे से दो मिनिट तक इसे घोलना है और जीवामरित को बोरे से ढख देना है. ये जीवामरित जब सीचाई के साथ खेत में डाला जाता है तो भूमी में जीवानूओं की संख्या अविश्वस्निय बढ़ जाती है. और भूमी के रासायनिक वज्जैविक गुणों में व्रिद्धी होती है. जीवामरित को महीने में दो बार या एक बार उपलब्धता के अनुसार 200 लीटर प्रती एकड़ के हिसाब से सीचाई के पानी के साथ दीजिए. फलों के पेड़ों के पास दोपहर 12 बजे जो छाया पढ़ती है, उस छाया के पास प्रती पेड़ 2-5 लीटर जीवामरित भूमी पर महीने में एक बार या दो बार गोलाकार में डालना है. इससे मिट्टी स्वस्थ बनती है और फसल भी उतनी ही बेहतर मिलती है. इससे किसान के मित्र माने जाने वाले केचुओं की संख्या बढ़ती है. प्राकृतिक क्रिशी में गहरी जुताई की भी जरूरत नहीं होती है. इतना ही नहीं, प्राकृतिक क्रिशी भूमी गत जल को भी बढ़ती है. इस प्रक्रिया से मुख्य फसलों के साथ सयोगी फसलों को भी उगाया जा सकता है गान जीवामरित जीवामरित का ही सूखा हुआ स्वरूप है जिसे फसल बोने से पहले जमीन में मिलाया जाता है धूप में सुखाए गए 200 किलोग्राम गोबर में ताजा बना 20 लीटर जीवामरित मिला कर दो दिन छाया में रखते हैं इसे एक बार फिर धूप में सुखा कर तथा डंडे से पीस कर महीन बना दिया जाता है यही घन जीवामरित है जिसे एक एकड के लिए प्रयोग कर सकते हैं प्राकृतिक खेती का एक अवश्चक आदान बीजामरित है बीजामरित जहां बीज को बीज जनित रोगों से बचाता है वहीं इसकी अंकुरन ख्षमता को अधबुत रूप से बढ़ाता है देशी गाए के 5 किलोग्राम गोबर, 5 लीटर गव मूत्र, 50 ग्राम बुझा हुआ चूना और थोड़ी सी मिट्टी को 20 लीटर पानी में मिलाकर बीजामरित बनता है एक रात रखने के बाद इसमें 100 किलोग्राम बीज का संसकार किया जाता है इसके एक दिन बाद संसकारित बीज बुआई के लिए तयार हो जाता है आच्छादन प्राकृतिक खेती का एक महत्वपोण नियम है खेती वाली सारी भूमी को फसल अवशेश से या छोटी अवधी की अंतर फसलों से पूरा ढख दिया जाता है आच्छादन भूमी में नमी बनाए रखता है तथा वातावरन से नमी को खीच कर खेती हेतू पानी की खपत को भी अदभुत रूप से घटाता है जीवानूओं एवं केंचूओं की गती वीधियों को बढ़ाता है खर पतवार को नियंतरित करता है तथा अंत में विघटित होकर जमीन से कारबन उत्सरजन को रोक कर भूमी के जैविक कारबन क्षमता को बढ़ाता है इस क्रिशी विधी में वापसा निर्मान भी एक महतवपून प्रक्रिया है जिसमें भूमी में हवा और नमी का बराबर संतुलन बनाया रखा जाता है प्राक्रितिक क्रिशी विधी केवल भूमी की उत्पादन क्षमता को ही नहीं बढ़ाती है बलकि ये कीट इवं बिमारियों के रोक्थाम के लिए भी एक प्रभावी विकल्प देती है फसलों पर कीट पतंगों की रोक्थाम के लिए स्थानिय वनस्पती पर आधारित, सस्ता तथा किसान के खेत में ही बनने वाला आदान है अगनी अस्त्र पाँच किलोग्राम नीम या अन्य स्थानिय पौधा जिसे गाए नहीं खाती के पत्ते बीस लीटर देसी गाए का मूत्र, पांचसो ग्राम तंबाकू पाउडर, पांचसो ग्राम हरी मिर्च, तथा पचास ग्राम लहसून के पेस्ट को मिलाकर धीमी आच में उबालकर 48 घंटे के लिए रखा जाता है सुबह शाम दो-दो मिनिट के लिए घोलें, इस घोल को 6 लीटर प्रती 200 लीटर पानी में मिलाकर एक एकर में छिड़काव करते हैं नीमास्त्र, ब्रह्मास्त्र, दशपर्णी अर्ख इत्यादी भी कीट पतंगों की रोख थाम के लिए उप्योग में लाए जाते हैं इसी तना खट्टी लस्सी, कंडी, सौठास्त्र इत्यादी प्रभावी रूप से विभिन बिमारियों की निवारन के लिए प्रयोग में लाए जाते हैं प्राकृतिक क्रिशी से देश में नई उर्जा का संचार हो रहा है हमारे एक पत्मपृरस्कार विजेता सुबास जी करके हैं महराज सके उन्होंने जीरो पजेश खेती का एक विचार विच्शित किया है यह वो प्राकृतिक खेती वाला विशे है इससे हमारी धरती मा भी बचती है हमारा पानी भी बचता है और फसल भी अच्छी और पहले से जादा होती मेरा आप सभी किसान सात्यों को तेज भर के किसान सात्यों को आगर हैं आप भारी बात को समझेंगे मुझे पक्का विश्वास है आप उसको अपने खेत में लागू करेंगे आजादी के अमरित महटसव के इस शुभ अवसर पर वर्तमान खेती की दशा एवं दिशा हे तू माननिय प्रधान मंतरी जी का ये अती महतुपून आवान है देश के लाखों किसानों ने इस विधी को स्थापित कर दिया है गुजरात प्रदेश का डांग जिला तो पूरा ही प्राकृतिक खेती जिला घुशित कर दिया गया है देश के कई गां आज इस ओर परिवर्तित हो रहे हैं क्योंकि इससे किसानों के जीवन में उन्नती आ रही है मेरा नाम सत्याँ है मेरे डेर सौ पोदा हैं जिसमें में पक्रिति खरीति की अब सप्रे कर रहे हूं अगर जहरहली सप्रे हम दुकानों से करते थे तो उससे मारे खर्चा जाद आता था पैसा भी जद लगता था और इसमें अपने बगीचे से शुरू करा है पर इस साल में सब को बता रहे हूं कि आगे के लिए आप ही जो मैंने किया है अपने बगीचे में आप इस प्रे करके देखो दिल खुश हो जाता है सर जब अपनी फसल इस तरह से आए तो दिल भी जब शुरू करी है तब से सबसे पहले तब आए पढ़ता दालों में मुलायम होगी मास है डालों में राजमा है और सर्डिय में मैं मसूर और जौ भी जाई कर दिखिए इस दान अबारे पास और चावन है तानी अपने बास उतनी बहरे में अगला बोलते है एंटी प्राकर्टी खेती करता हूं अभी हमने जब शेय प्राकर्टी खेती करी है तो इसमें आपको दिखाएंगे इस खेत में अमने पंच सुत्रिय बाग लगाया है इसमें शेब किन्नू अडू अल्बुखारा अंजीर और ये बैड़ पे पूरे में अल्दी है और अल्दी के न है वो करीब एक साल में डेड़ से डाइलाग तक मतलवा जाती है कोवीड जेवी महामारी नी परिस्टिती में लोको ने समझावी कि जो आपनों खोराक म सुधी करना से तो अज आपने बची सका से तो हवे ए लोकों समझवा मेंडिया चे लोको उभगता समझवा मेंडिया हमारा पैसा भी बचा और टाइम भी बच रहा है और हमारी खेती का हमारी धरती मा का स्वास्ति भी अच्छा हो रहा है और उसके साथ हमारा भी स्वास्ति अच्छा हो रहा है यही तो है आत्मनिर्भर किसान जो ला रहे हैं गाओं गाओं में समर्धी और बना रहे हैं आत्मनिर्भर भारत प्राकृतिक क्रशी आत्मनिर्भर भारत के आत्मनिर्भर किसान की खुशी